हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज 18 जैन है और बहुत सारे भाइयों का एग्ज़ाम का पेपर आज ही कंडक्ट हुआ है। तो मैं आज बताऊंगा कि आपके एग्ज़ाम का पेपर का पैटर्न कैसा था, लेवल कैसा था। जितने भाइयों ने कमेंट सेक्शन में मुझे बताया उस प्रकार से बता रहा हूँ। तो देखो, ऐसा बात है कि फिजिक्स 15 तक क्वेश्चन 15-16 तक करने लायक आ रहा है, बाकी कुछ क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड आ रहा है जो आप इजी नहीं बोल सकते उसको, ठीक है ना। पेपर का लेवल पहले से अप तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन उससे थोड़ा सा लो है, मतलब मॉडरेट क्वालिटी का है, ठीक है ना। मॉडरेट क्वालिटी का है और साथ में कैलकुलेटिव भी है, टाइम टेकिंग ज़्यादा प्रोसेस है और कॉन्सेप्ट बहुत ही डीप एनालिसिस पूछ रहा है। एक कैपेसिटर का पूछा हुआ था, उसमें कि क्वेश्चन पूछा था कैपेसिटर की आपका अगर डिस्टेंस बढ़ा तो आपका कैपेसिटी क्या होगा, उससे क्वेश्चन पूछे हुआ था। और आपका, आपका जो चार्ज होता है वो इंक्रीज करेगा कि डिक्रीज करेगा, वो भी पूछा हुआ था, ठीक है। तो मतलब ओवरऑल आपके कॉन्सेप्टुअल बेस्ड भी बहुत अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं और एक सिंपल सा ग्रेविटेशन का भी, ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन कांस्टेंट का भी क्या पूछा गया था, डायमेंशनल फार्मूला, ठीक है। तो क्वेश्चन आप 15 से 16 क्वेश्चन तक अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है ना, अच्छे तरीके से, मतलब टाइम देकर। और कुछ बच्चे ने हड़बड़ा के गलती बहुत ज़्यादा कर दी है, ये मुझे कमेंट आया कि मैं भैया हड़बड़ा गया था। तो ये हड़बड़ाने की वजह एक ही हो सकती है, या तो आप मॉक टेस्ट नहीं लगाओगे या अपना आपा खो दिए होगे, माइंड डिस्टर्ब कर लिए होगे, यही रीजन होगा। अब दूसरी बात करते हैं मैथ्स का, ठीक है ना। तो मैथ्स की बात करते हैं तो मैथ्स भी कैलकुलेटिव था, ठीक है ना। आपका कुछ क्वेश्चन 15 से 16 क्वेश्चन आपके बनाने लायक थे जो आसानी से बन रहे थे, मगर उसमें भी थोड़े से लॉजिक गलती करते तो वो भी गलत हो जाता। तो वो भी ध्यान रखो कि मैथ्स का भी पेपर अच्छा खासा आ रहा है, इंग्लिश का दोनों के कंपेरिजन में आसान आ रहा है। इंग्लिश का आसानी से आप 17-18 टच कर लोगे, इंग्लिश में ज़्यादा दिक्कत आपकी नहीं होगी। अगर आपकी वीक भी है फिर भी आप 12-15 क्वेश्चन आराम से कर सकते हो। तो मैं एवरेज स्कोर लेके चलूँ, अगर कोई बच्चा मान लो फिजिक्स में 15 कर लिया, मैथ में 15 कर लिया और इंग्लिश में 15 कर लिया, 45 मार्क्स ऐसे हो रहे हैं, तो वो तो ऐसे ही सेफ, डबल सेफ है वो, वो फाइनल सिलेक्शन कंफर्म है। अगर किसी बच्चे का फिजिक्स थोड़ा सा वीक है, अगर 10 नंबर फिजिक्स में लाता है, 10 नंबर मैथ में लाता है, 15 नंबर इसमें लाता है, तो 35 मार्क्स बन जाते हैं। तो आपको इंग्लिश में थोड़े ज़्यादा स्कोर करने होंगे, 37 प्लस कर लिए तो आराम से आपका भी सेफ है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यही मैं बता रहा था कि पेपर जो है थोड़ा टफ भी आ रहा है और कॉन्सेप्ट बेस भी आ रहा है, साथ में आपकी माइंड गेम के साथ खेल रहा है। मतलब जो आपको क्वेश्चन है वो मेकअप कर रहा है। सिंपल सिंपल सीधा सीधा क्वेश्चन आप पूछ के ना, कान ऐसे नहीं पूछ के ऐसे पकड़ के पूछा जा रहा है, मतलब घुमा घुमा के पूछा जा रहा है, सीधा सीधा नहीं पूछ रहा है, मतलब कहने का यही अर्थ है।
तो आपके पंद्रह क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हो। इतना मैं कितना बार आप लोगों को समझाया एक ही बात कि भैया देखो, हमें टॉपर नहीं बनना है, हमें टॉपर नहीं बनना है। मेरा भी कल पेपर है, कल मैं देख आऊँगा तो बताऊँगा कि मैंने कितना किया और किस लेवल का पेपर ओरिजिनली पूछा गया है। बच्चे देखिए, बहुत सारे क्वेश्चन बच्चों को याद नहीं होता, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन रिव्यू में बहुत सारे टीचर के देख रहा हूँ। अगर आपको रियल में ऑथेंटिक रिव्यू चाहिए तो आप जाके आर एस सर को देख सकते हो, बढ़िया वो अच्छे तरीके से सारी चीज़ को कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं, तो उनको देख सकते हो आप, ठीक है ना, वो बढ़िया करते हैं। बाकी आप बहुत सारे चैनल है जिस पर रिव्यू बताया जाता है, जाके आपको जो टीचर अच्छा लगते हैं उनसे जाके देख सकते हो आप, ठीक है। तो बात करते हैं कि ओवरऑल आप कैसे स्कोर कर सकते हो हाई, पेपर लेंदी आ रहा है तो कैसे स्कोर कर सकते हो। एक ही फंडा है, जो क्वेश्चन लगे कि आपको आता है कैलकुलेटिव है, उसको सट से स्किप कर दो और सीधा उस क्वेश्चन पे जंप कर जाओ जो आसान है, ठीक है ना। और जैसे ही आप बारह पंद्रह क्वेश्चन सही कर लोगे ना, कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा आपका, फिर अगले उड़ा दोगे। और फिजिक्स में भी ध्यान देना, डायमेंशनल फार्मूला बढ़िया से देख लेना, ग्रेविटेशन कांस्टेंट का, ये सब हमेशा पूछे जा रहा है। और आपके एक फोर्स, ये प्रेशर का भी पूछा गया था, लेकिन प्रेशर का भी बहुत गजब घुमा दिया था, ठीक है ना क्वेश्चन। उसमें यूनिट ना देख के आपको दूसरे दूसरे का यूनिट कंबाइन करके दे दिया था, जिसमें बच्चे बहुत फंस रहे थे। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, एयरफोर्स वाले ऐसे ही सिलेक्शन ना ले लेंगे आपके, ठीक है। तो अगर जिस बच्चे फोर्टी प्लस ले आ रहे हैं, देखो अभी पेपर दिए हो तो आपको लगा कि भाई बहुत सही कर दिए, लेकिन ओरिजिनल ऐसा होता नहीं है। सच बताओ, ऐसा हंड्रेड परसेंट के हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन सही हो जाए आपने बनाया, ऐसा हो ही नहीं सकता। कुछ ना कुछ आप गलती जरूर कर लेते हो, और ये सब करता है, ये मैं अपनी नहीं सबकी बात बोल रहा हूँ, समझ गए। तो अगर उन्नीस कल पेपर है, बीस को पेपर है, तो इक्कीस को पेपर है, तो एक ही चीज़ का याद रख लो, सब्र। कोई दिक्कत नहीं है, हमारी स्पीड अच्छी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, हम एक मिनट में एक ही क्वेश्चन करेंगे तो बीस मिनट में बीस क्वेश्चन हो जाते हैं। अगर बीस मिनट में, अगर बीस मिनट में आप सिर्फ पंद्रह भी क्वेश्चन सही कर लेते हो भैया, फाइनल सिलेक्शन है, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, समझ रहे हो। तो इस चीज़ों को ध्यान रखो। और इंग्लिश जो बच्चे का अच्छा होगा ना, वो बहुत आगे कर जाएगा, वो तो पचास भी ले आएगा, ठीक है। तो यही बताना था आपको। और आप कॉन्फिडेंस का पेपर दो, इतना क्यों हिचकते हो, इतना क्यों डरते हो। ये कोई पेपर है, कोई आपका ज़िंदगी का जंग नहीं, ठीक है। तो पेपर तो आपको ध्यान से ही देना पड़ेगा, तभी अच्छा नंबर आएंगे। और फंसो ना, जो आप पढ़े उसको गलती कर दे तो सिलेक्शन ना हो पाएगा, याद रखना। ये चीज़ ध्यान रख लो, यही चीज़ मैंने बार बार रिपीट किया, उस चीज़ को आप समझ लो, जान लो। और हाँ, पेपर का लेवल आसान नहीं था, ठीक है। जो भाई बोलते हैं ना होंक के आते हैं कर दिए, उनको तुक्काबाजी वाली बात नहीं, पेपर का लेवल आसान नहीं आ रहा है, मॉडरेट टू हार्ड आ रहा है, ठीक है ना। तो कट ऑफ भी आपकी कम ही जाएगी, टेंशन ना लो। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही बस। कल जो जो भाई का एग्जाम है वो कमेंट्स में बताना। तो अगर चैनल पे नए हो तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब भी शेयर कर देना, ठीक है ना। शेयर भी कर देना, लाइक भी करना, सब्सक्राइब भी कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सिलेक्शन लेना है।